Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे की chakli. तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है दो कप गेहूं का आटा, जो नॉर्मली हम चपाती बनाते हैं वही गेहूं का आटा लिया है मैंने। इसके बाद में अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने डाल दिए हैं यहाँ पे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, और इसी के साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे दो चम्मच जितने तिल। तिल ज़्यादा डालें क्योंकि तिल से ही जो chakli का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं इसे दो चम्मच डाल रही हूँ। इसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे हींग और अजवाइन। तो यहाँ पे मैंने हींग और अजवाइन डाल दिया है। इसके बाद में हम एक चम्मच जितना ही इसमें तेल डालेंगे, एक चम्मच से ज़्यादा इसमें तेल नहीं डालेंगे। और अब हम इन सब सामानों को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। इसके बाद में हमें इसमें इतना ही तेल ऐड करना है जिससे कि हमारी मुट्ठी नहीं बंधे। देखिए हमारा मुट्ठी बांधने पर आटा बिखर रहा है, मतलब कि हमारा ये आटा बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पर मैंने इडली स्टैंड की खमन वाली प्लेट ली है, इसको मैंने ग्रीस नहीं किया है। उसके बाद में हमने जो आटा मिक्सचर करा हुआ था वो इस प्लेट में डाल देंगे। आटे को अच्छे से सेट कर देंगे प्लेट के ऊपर इस तरह से। उसके बाद में यहाँ पे मैंने इडली स्टैंड में पानी डाल के उसको गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तो पानी में अच्छे से गर्म हो गया। उसके बाद में हम इसको जो हमारी प्लेट है आटे की उसको इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। तो आटे की प्लेट को मैंने अच्छे से इडली स्टैंड में रख दिया है। इसके बाद में हम इसको 30 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पकने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। उसको हमें बीच बीच में खोल के चेक नहीं करना है। 30 मिनट तक हमें इसको इसी तरह से ढक्कन को लगे रहने देना है। 30 मिनट के बाद ही हम ढक्कन को खोल के चेक करेंगे। तो हम आज मीडियम टू हाई रखेंगे। जितने हमारा आटा तैयार हो उतने हम दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक नमकीन बनाने वाली मशीन ली है, उसमें एक स्टार वाली जो जाली आती है उसको इस तरह से हम सेट कर लेंगे। इसके साथ ही यहाँ पे मैं लिए हैं दो गांठें छील के लहसुन के लिए, क्योंकि हम लहसुन वाली chakli बनाएंगे। अगर आपकी बिना लहसुन वाली chakli भी बनाओ तो भी बना सकते हैं। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है कि आप उसमें लहसुन डालें या ना डालें। तो हम उसको जब हमारा आटा तैयार हो जाएगा उसके बाद में हम इसका पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लें। तो 30 मिनट हो गए हैं, तो अब एक बार हम चेक कर लेते हैं। मैंने आँच को बंद कर दिया है। तो ये देखिए हमारा आटा बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। जितना मैं इसको इसको स्टीम देना था उतनी ही उसमें स्टीम हो चुकी है। एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए मैं आपको बता देती हूँ, एकदम परफेक्ट हुआ है। तो ये देखिए, तो अब हम इसको एक परात में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें ये प्रोसेस अब जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। अगर हम धीरे धीरे करेंगे तो आटा जम जाएगा और हमारे को उसको फोड़ने में बहुत दिक्कत होएगी। तो हमें इसको गरम-गरम ही फोड़ना पड़ेगा।
तो हम जितनी भी ये डलियाँ उनको फोड़ के हम इस तरह से तैयार कर लेंगे। चम्मच के पीछे वाले हिस्से से हम इस तरह से उसको फोड़ लेंगे, क्योंकि अभी आटा गर्म है तो ये फटाफट ही फूट जाएगी। अगर आप थोड़ा सा भी अगर इसको रेस्ट दे देंगे आटे को तो ये बहुत फोड़ने में बहुत दिक्कत देगी। तो गरम गरम आटे को ही आप इस तरह से फोड़ के तैयार कर लें। ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल वापस से पहले के जैसा हो गया है, इसको हमें छानने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे, हमने जो लहसुन का पेस्ट तैयार किया था तो वो इसमें मिला देंगे। तो इसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के पीस लिया था, तो इसके ढक्कन को भी मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दूँगी। अब हम इसको गूँथ के तैयार कर लेंगे। हमें इसको बहुत ज़्यादा ढीला आटा नहीं लगाना है, नहीं बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे, एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे और इसको एकदम सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेंगे। जैसे हम गट्टे का आटा लगाते हैं सेम वैसा ही आटा हमें इसका लगा के तैयार करना है। बहुत ज़्यादा ढीला आटा लगाएंगे तो हमारी chakli बहुत ढीली ढीली सी बनेगी और बहुत ज़्यादा टाइट भी लगाएंगे तो भी हमारी chakli अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए इस तरह का हमें आटा लगा के तैयार करना है। तो ये आटा मैंने लगा के तैयार कर लिया है। तो इसके बाद में हम लेंगे हमारी नमकीन बनाने वाली मशीन, इसको हम ग्रीस कर लेंगे तेल से। तो यहाँ पे मैंने इसे तेल के ग्रीस कर लिया है। अब हम एक इसका बड़ा सा इस तरह से पोर्शन तोड़ लेंगे, बड़ी सी लोई ले लेंगे और उसको सिलेंडर का शेप दे देंगे। देखिए इस तरह से, और उसको हम मशीन में भर देंगे और ऊपर से हम ढक्कन लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ढक्कन लगा के इस तरह से तैयार कर दिया। अब हम chakli का बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक थाली ली है और इस तरह से हम उसको घुमाते हुए chakli का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे मैं मीडियम साइज़ की ही chakli बना के तैयार कर रही हूँ, आप चाहो तो थोड़ी बड़ी भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको घुमाते हुए chakli बना लेनी है हमें। और ये हमारी हेल्दी भी है क्योंकि इसमें बहुत कम तेल का यूज़ में होता है, हमने इसमें ज़्यादा मोयन भी नहीं दिया तो भी ये बहुत ही खस्ता बनती है। तो इसी तरह से हमें सारी chakli बना के तैयार कर लेनी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे प्लीज़ कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो इसी तरह से हम सारी chakli बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं तीन से चार थालियों में इस तरह से chakli बना के तैयार कर लूँगी ताकि हमें एक साथ तलने में आसानी हो। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार प्लेट में ना chakli बना के तैयार कर लिए। तेल हमें हाई हीट पे ही चाहिए, तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो तेल अभी हमारा अच्छे से गर्म है। उसके बाद में हम इसमें जितनी chakli आती है उतनी एक बार में डाल देंगे। तो यहाँ पे तीन से चार chakli एक बार में आई है। जब भी हम चकलियों को फ्राई फ्राई करें हमेशा हमारी जो आंच है वह तेज़ ही होनी चाहिए, धीमी आंच पे हमें इनको फ्राई नहीं करना है वरना ये खुल जाएगी।
तो ये देखिए हमारी chakli जो है फ्राई हो चुकी है, कितना अच्छा कलर भी आ गया है इसमें। इसी प्रोसेस से हमें बाकी की सारी चकलियों को भी फ्राई कर लेना। बस हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम chakli को फ्राई करें, आँच हमें शायद तेज़ ही होनी चाहिए, धीमी आँच पे हमें उनको फ्राई नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने सारी चकलियों को फ्राई कर लिया और कितनी टेस्टी और कितनी अच्छी दिख रही है और बहुत ही खस्ता हमारी chakli बनके तैयार हुई है। तो इस दिवाली पर आप ये chakli की रेसिपी बना के ज़रूर ट्राई पर करें और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।